हेलो एवरीवन, आज इस वीडियो में हम करेंगे class seventh chapter number two operation on rational number value based question. Question number देखिए, क्वेश्चन एक ही क्वेश्चन है, देखिए इसमें क्या दिया है। Rohit donated one by five of his monthly income to a non government organisation NGO, मतलब जो गवर्नमेंट के अंडर नहीं होते लेकिन लोगों की हेल्प करने के लिए होते हैं, working for the education of girl child. और ये जो एनजीओ है वो किसके लिए काम करता है कि जो गर्ल चाइल्ड है उनकी एजुकेशन के लिए काम करता है। तो जो रोहित है उसने अपनी मंथली इनकम का वन बाई फाइव तो डोनेट कर दिया है गर्ल्स चाइल्ड की education. Spent one by four of his salary on food, और फूड पे कितना कर दिया है टोटल सैलरी का one by four, one by third on rent and one by fifteen on other expenses. He is left with rupee nine thousand. Find Rohit monthly salary. What value of Rohit are depicted here? Why is the education especially for girls important? अब आप सबसे पहले देखो, देखो जितनी टोटल सैलरी मिल रही थी उसमें से उसने खर्च किए हैं, है ना, उसमें से उसने खर्च किए हैं। तो अब आप यहाँ से देखो, मुझे नहीं पता उसकी टोटल सैलरी कितनी है, तो हम सबसे पहले लिखेंगे let total salary, let total salary of Rohit is equal to rupee X. तो यहाँ से देखो मैंने थोड़ा सा लिख लिया ये, तो यहाँ से देखो क्या है <clears throat> वन बाई फाइव तो उसने स्पेंड किया है कि जो गर्ल चाइल्ड है उनकी एजुकेशन के लिए उसने डोनेट कर दिया, donate to NGO. One by fifth, one by fifth of, लेकिन अब आपको ये देखना कि ये वन बाई फाइव किस चीज़ का, जितनी उसकी टोटल सैलरी थी उसका one by five, one by five of total salary, और टोटल सैलरी कितनी है एक्स, तो मतलब ये कितना हो जाएगा, ऑफ का मीनिंग होता है multiply, means x by five, ठीक है। स्पेंट ऑन फूड, यहाँ लिखा गया spent one by four of his salary on food, one by four of total salary, total salary कितनी है एक्स, ऑफ का मतलब है मल्टीप्लाई, मतलब एक्स बाई फोर आ जाएगा, ठीक है। स्पेंट ऑन रेंट, रेंट पे उसने स्पेंड किया, देखो यहाँ लिखा गया है one by three on rent, तो स्पेंट ऑन रेंट है वन बाई थ्री, ठीक है। अब वन बाई थ्री किसका, जितने टोटल मिले होंगे, जितनी टोटल सैलरी मिले होगी उसी का, तो one by three of X, तो मतलब ये कितना आ जाएगा x divided by three. Spent on other expenses one by fifteen, तो वन बाई फिफ्टीन जितनी टोटल सैलरी था उसका one by fifteen other expenses, जो छोटे मोटे और खर्च होंगे उन पे हो गया वो खर्च, एक्स डिवाइडेड बाई फिफ्टीन। अब आप देखो टोटल सैलरी तो है उसकी एक्स और खर्च हुए हैं, तो हमें यहाँ से पता चल गया टोटल सैलरी हमने लेट कर ली, क्योंकि इसमें दी नहीं गई थी तो हमने लेट किया है टोटल सैलरी एक्स, और ये एक्सपेंस है X by five, X by four, X by three और एक्स बाई फिफ्टीन। अब आप ये बताओ, इसमें एक चीज़ और दी गई है, he is left with nine thousand, वो उसके पास कितने रुपीज़ रह गए हैं, नाइन थाउजेंड रुपीज़ रह गए हैं। अब आप ये बताओ, अगर मैं टोटल सैलरी में से, टोटल सैलरी में से उसके माइनस कर दूं टोटल एक्सपेंस, टोटल एक्सपेंसेस, ठीक है, तो क्या रह जाएगा, वो तो रिमेनिंग रह जाएगी, नाइन थाउजेंड रह जाएंगे, यही है ना जितनी उसकी टोटल सैलरी थी। अगर हम उसमें से उसके सारे एक्सपेंसेस माइनस कर दें तो कितने रुपीस बच जाएंगे, टोटल सैलरी में से एक्सपेंस माइनस कर दो तो नाइन थाउजेंड रह जाएंगे। अब टोटल सैलरी हमने क्वेश्चन में कितने ली है, एक्स, और टोटल एक्सपेंस कैसे निकलेंगे आप खुद सोच के बताओ। आप देखो कैसे निकालोगे, जितना जितना खर्च हुआ उन सबको ऐड कर लो। एनजीओ को दिए हैं एक्स बाई फाइव, खाने के ऊपर खर्च हो गए हैं फूड के ऊपर एक्स बाई फोर, रेंट के, के लिए दिए हैं X by three, other expenses में यूज़ हो गए हैं एक्स बाई फिफ्टीन। इन सबको अगर मैं टोटल कर लूँ, आप भी तो यही करते हैं ना, आप क्या करते हो कि मान लीजिए आपने कोई बैग लिया, कॉपी ली, बुक्स ली, ठीक है, कोई और आप मान लो कि आप कहीं से आए, मान लो आप मान लीजिए ई रिक्शा से आए, ठीक है, तो आप उन सब जितने भी एक्सपेंस होते हैं आप उनको क्या करते हो, टोटल करते हो, और जितने रुपीज़ आप घर से लेके चले थे उसमें से अगर माइनस कर दे तो आप ये देख लेते हो कि आपके पास कितने रुपीज़ बचे हुए हैं। तो यहाँ पर भी हमने ये किया कि जितने उसके खर्च थे ना, वो जितने खर्च थे उन सबको ऐड करके टोटल सैलरी में से अगर माइनस कर देंगे तो वो, वो, वो रुपीज़ बच जाएंगे जितने उसके पास अभी रह गए हैं, और वो कितने हैं, नाइन थाउजेंड। तो अब हमें इस क्वेश्चन को सोल्व करना पड़ेगा। अब आप ये देखो, अब आपको लग रहा होगा कि मैम हमने तो हमने तो ये वाले Rational Number पढ़े हैं, two by three, three by four, X by वाले तो नहीं पढ़े, तो इससे कोई फर्क नहीं है, क्वेश्चन सेम चलेगा, ठीक है। एक्स लिखा हुआ कोई बात नहीं, आप इसको एक्स को मान लो कि ये वन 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 है, ठीक है, आप ये मान सकते हो। तो अब आप ये देखो, आपको जो नीचे वाले नंबर है उनका एलसीएम फाइंड करना पड़ेगा। मैंने आपको सिखाया था कि जो बड़ा नंबर है आप उसकी टेबल पढ़ो, फिफ्टीन वन ज़ार फिफ्टीन, फिफ्टीन की टेबल में देखो क्या ये इन छोटे नंबर की टेबल में फिफ्टीन आता है, नहीं आता, फोर की में नहीं आता। अब नेक्स्ट फिफ्टीन टू ज़ार थर्टी, वो भी देखो यहाँ से इन दो में आ जाएगा, इसमें नहीं आएगा। फिफ्टीन थ्री ज़ार फोर्टी फाइव नहीं आता, फिफ्टीन फोर ज़ार सिक्सटी, सिक्सटी इसकी इससे भी कट होगा, इससे भी कट होगा और इससे भी। अगर ऐसे करना चाहते हो तो ऐसे करो, अदरवाइज आप क्या करोगे, एलसीएम फाइंड कर लोगे। तो इन सब का एलसीएम फाइंड किया तो वो कितना आता है, सिक्सटी। क्लियर है? ये मैं आपको पूरे चैप्टर में करवाती आ रही हूँ कैसे था। नीचे वाले को नीचे वाले से डिवाइड या फिर करके दिखा देती हूँ। फाइव फोर थ्री और फिफ्टीन का एलसीएम फाइंड करेंगे, ठीक है। आप थ्री से पहले टू से कर लो, टू से ये नहीं होता, टू टू ज़ा फोर, थ्री नहीं होता, फिफ्टीन नहीं होता, टू से फाइव नहीं होता, टू वन ज़ा टू, थ्री ऐसे ही, फिफ्टीन ऐसे ही, ठीक है। यहाँ थ्री से करेंगे, फाइव एज it is रह जाएगा, वन ऐसे ही, थ्री ऐसे ही रह जाएगा, थ्री फाइव ज़ार फिफ्टीन, ठीक है। और नीचे कितना आ जाएगा, फाइव, सॉरी थ्री वन ज़ार थ्री, थ्री से किया, थ्री वन ज़ार थ्री, थ्री फाइव ज़ार फिफ्टीन, यहाँ पर थोड़ी सी जगह नहीं है मेरे पास, फाइव वन ज़ार फाइव, फाइव थ्री ज़ार फिफ्टीन, नहीं सॉरी फाइव, यहाँ से फाइव ही था, थोड़ी सी स्पेस की वजह से ये हो रहा है, ठीक है। तो इनको जब आप मल्टीप्लाई कर लोगे टू टू ज़ार फोर, फोर थ्री ज़ार ट्वेल्व, ट्वेल्व फाइव ज़ार सिक्सटी, तो एलसीएम कितना आ जाएगा सिक्सटी। अब हम नीचे वाले को नीचे वाले से डिवाइड करेंगे, सिक्सटी को जब फाइव से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा, सिक्सटी को फाइव से डिवाइड करते हैं, फाइव वन ज़ार फाइव, फाइव वन ज़ार फाइव, फाइव टू ज़ार टेन, मतलब ऊपर वाले नंबर को कितने से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ट्वेल्व से, ठीक है। ऐसे ही जब सिक्सटी को आप फोर से डिवाइड करोगे तो कितना आएगा, फिफ्टीन, ठीक है। सिक्सटी को जब आप थ्री से डिवाइड करोगे तो कितना आएगा, ट्वेंटी। फिफ्टीन की टेबल में सिक्सटी कहाँ पर आता है, फिफ्टीन फोर ज़ार सिक्सटी, ठीक है। ये वैसे का वैसे क्वेश्चन है जैसे हम पहले करते थे, जूम करके दिखा देती हूँ आपको, ठीक है। अब ट्वेल्व को एक्स से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा, ट्वेल्व एक्स। फिफ्टीन को एक्स से मल्टीप्लाई करोगे फिफ्टीन एक्स, ट्वेंटी को एक्स से मल्टीप्लाई करोगे ट्वेंटी एक्स, और फोर को एक्स से मल्टीप्लाई करोगे फोर एक्स, ये आपका कितना हो जाएगा नाइन थाउजेंड, ठीक है। तो यहाँ से देखो एक्स बाई वन है माइनस, इन सबको ऐड करो, ठीक है। ये twelve x, fifteen x, twenty x और फोर एक्स, इन सबको आप ऐड करोगे तो आपके पास कितना आएगा, अलग से करना अलग से कर लो या फिर ओरली ही कर लो। एक्स की जगह एक्स ही लिखा जाएगा, सिर्फ आगे जो ये न्यूमेरिकल वैल्यू है ना, सिर्फ इस न्यूमेरिकल वैल्यू को ऐड कर दो तो ये कितना बन जाएगा फिफ्टी वन, ठीक है। इक्वल में कितना है हमारे पास नाइन थाउजेंड। एलसीएम वन और सिक्सटी का एलसीएम आएगा सिक्सटी, नीचे वालों को डिवाइड करोगे, सिक्सटी को वन से डिवाइड करोगे तो कितना आ जाएगा सिक्सटी, तो ऊपर वाले नंबर को सिक्सटी से हम क्या कर देंगे मल्टीप्लाई। सिक्सटी को एक्स से देखो, जब भी आप एक सिंगल नंबर हो और एक वेरिएबल हो, सिक्सटी को एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे sixty x minus fifty one x is equal to nine thousand. ये आप सिक्स्थ में भी करके आए हो, इसे मल्टीप्लाई करना। सिक्सटी एक्स में से फिफ्टी वन माइनस कर दोगे तो आ जाएगा नाइन एक्स बाई सिक्सटी, यहाँ से आ जाएगा नाइन थाउजेंड। अब आप यहाँ से देखो, आप इसको ऐसे लिख सकते हो nine divided by sixty multiply by x is equal to nine thousand लिख सकते हैं, तो मल्टीप्लाई में ही तो है ये, ठीक है। एक्स को यहीं लिखा रहने दो, यहाँ से नाइन थाउजेंड, ये नाइन बाई सिक्सटी है, ये इधर मल्टीप्लाई में इधर जाके किस में होगा डिवाइड में, नाइन बाई सिक्सटी, तो एक्स का आंसर आ जाएगा nine thousand multiply nine by sixty का उल्टा हो जाएगा sixty by nine, nine one ज़ार नाइन, नाइन वन ज़ार नाइन, थ्री जीरो ऐसे ही। सिक्सटी को जब थाउजेंड से मल्टीप्लाई, वन थाउजेंड से मल्टीप्लाई करोगे तो हो जाएगा सिक्सटी थाउजेंड। तो एक्स आपका सिक्सटी थाउजेंड आया है और एक्स एक्चुअल में क्या था, टोटल सैलरी ऑफ रोहित, तो यहाँ पर आ जाएगा <clears throat> therefore total salary of therefore total salary, total salary is equal to rupee sixty thousand. Rupee का सिंबल लगाना जरूरी है, ठीक है। तो ये तो हो गया आपका, ये तो क्वेश्चन था जो हमने क्वेश्चन सोल्व कर दिया, ठीक है। अब इसमें आप कई वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन है तो आपसे वैल्यूज भी पूछी गई हैं।
What value of Rohit are depicted here. यहाँ पर आपको रोहित की क्या वैल्यू पता चलती है। अब रोहित देखो, रोहित ने क्या किया है, रोहित ने अपनी सैलरी का कुछ पार्ट एनजीओ को डोनेट किया गर्ल्स चाइल्ड की एजुकेशन के लिए, ठीक है। तो इसकी आपको पता वैल्यू क्या पता चलेगी, <clears throat> केयर फॉर गर्ल्स लिख सकते हो, ठीक है, ठीक है, या काइंडनेस लिख सकते हो। तो मैं यहाँ लिख देती हूँ। <clears throat> तो जो बी पार्ट है आपका उसका आंसर आएगा care for girl child, girl child, kindness, ठीक है। नेक्स्ट है सी पार्ट। सी पार्ट में आपसे पूछा गया है why is the education specially for girls important. अब आप देखो गर्ल्स के लिए क्यों जरूरी है, अगर गर्ल्स को ना पढ़ाएँ तो अगर मान लीजिए कि गर्ल्स को कुछ भी नहीं पढ़ाएगा, वो सिर्फ घर पर बैठी हैं, अगर मान लीजिए उनको कहीं पर जाना पड़ जाए, कभी मान लीजिए उनको बस से ट्रैवल करना पड़ जाए, उन्हें तो ये नहीं पढ़, ये भी नहीं पढ़ना आएगा कि बस के आगे लिखा हुआ है वो क्या चीज़ है। वो तो अगर मान लीजिए किसी शॉप पे कुछ लेने जाएंगे, उन्हें तो ये नहीं पता होगा कि मेरे पास कितने रुपीज़ हैं, उसे तो काउंट करने भी नहीं आएंगे। तो क्यों ज़रूरी है गर्ल्स की ओवरऑल डेवलपमेंट, मतलब उनको हर कुछ आए, ठीक है, इस वजह से उनकी एजुकेशन बहुत ज़रूरी है। तो हम लिखेंगे overall development of girls, for overall development of girls. तो यहाँ पर आपका वैल्यू Based Question कंप्लीट हो गया है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें। Thank you so much.